हेलो दोस्तों, मैं सौरभ आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने YouTube channel perfect mobile solution पर। दोस्तों मेरे पास ये जो हैंडसेट है micromax ब्रांड का है और मॉडल नंबर मैं आपको बता देता हूं, मॉडल नंबर है micromax in 1b। ध्यान से सुन लीजिए, मॉडल नंबर है micromax in 1b। ओके, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं micromax in 1b का frp bypass करने का तरीका, यानी कि डिवाइस का Google account lock remove करने का सबसे इजी, सबसे लेटेस्ट तरीका। तो दोस्तों अगर आपके पास भी micromax in 1b है और आपकी डिवाइस frp lock है, यानी कि Google account lock है, तो मेरी इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा। इस वीडियो को पूरा देखने के बाद बहुत आसानी से घर बैठे बैठे आप अपने micromax in 1b का frp lock यानी कि Google account lock without PC, without laptop बिल्कुल फ्री में रिमूव कर पाएंगे। ओके, अब एक चीज़ ध्यान दें, आपकी डिवाइस frp lock है, ये कैसे कंफर्म होगा आपको, तो इसका एक छोटा सा ट्रिक इस वीडियो में मैं आपसे शेयर कर देता हूं। आप ऊपर की तरफ कोने में ध्यान से देखिए, आपको एक छोटा सा लॉकर शो कर रहा है। ओके, ये लॉकर शो कर रहा है ना, इसका मतलब कि आपकी डिवाइस frp lock है। अगर इस टाइप का लॉकर यहाँ पे शो नहीं करता तो आपकी डिवाइस frp lock नहीं होती। लेकिन फिर भी इस वीडियो में मैं आपको पूरी तरह कंफर्म कर देने वाला हूँ कि मेरे पास ये जो डिवाइस है micromax in 1b, ये पूरी तरह से frp lock है, यानी कि Google account lock है। तो इसके लिए हमें करना क्या होगा, सिंपल यहाँ स्टार्ट पे क्लिक करना होगा। ओके, उसके बाद नीचे की तरफ आप स्किप पे क्लिक करें। ओके, और यहाँ देखिए दोस्तों, नीचे की तरफ आप देख सकते हैं नेक्स्ट का कोई भी ऑप्शन नहीं है। तो यहाँ सबसे पहले आपको करना क्या होगा, आपको अपने डिवाइस को किसी वाईफाई से कनेक्ट करना होगा, क्योंकि डिवाइस में नेट का चलना जरूरी है। तो यहाँ जल्दी से मैं अपने डिवाइस को किसी वाईफाई से कनेक्ट कर लेता हूँ। डिवाइस हमारी कनेक्ट हो गई दोस्तों। ऊपर की तरफ आप देख सकते हैं वाईफाई का सिंबल शो कर रहा है। ठीक है, अब कुछ सेकंड वेट करें, आपको पूरी तरह कंफर्म हो जाएगा कि मेरे पास ये जो डिवाइस है micromax in 1b, ये पूरी तरह से frp lock है, यानी कि Google account lock है। और ये देखिए दोस्तों, फाइनली आपको ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है जब आपकी डिवाइस frp lock होती है, यानी कि Google account lock होती है। अब यहाँ दोस्तों अगर आप ध्यान देंगे तो डिवाइस का frp bypass करने के लिए आपके पास दो ऑप्शन है। सबसे पहला ऑप्शन वेरीफाई पिन, यानी कि आपको ये पिन वेरीफाई करना होगा। तो अगर आपको ये पिन पता है तो ये पिन आप सिंपल यहाँ ऊपर की तरफ एंटर करें और नीचे से नेक्स्ट कर दें। अगर आपने सही पिन एंटर किया तो डिवाइस आपकी बहुत आसानी से unlock हो जाएगी। ओके, लेकिन दोस्तों ये पिन हमें नहीं पता है। अब एक चीज़ और ध्यान दें, यहाँ पे वेरीफाई पिन का ऑप्शन है ना, तो यहाँ पे वेरीफाई पासवर्ड या वेरीफाई पैटर्न का भी ऑप्शन हो सकता है। वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपने अपने डिवाइस में सिक्योरिटी के तौर पे क्या डाल रखा है। ओके, तो अब चूंकि दोस्तों यहाँ पे वेरीफाई पिन का ऑप्शन है और ये पिन हमें नहीं पता है। ओके, तो अब मैं सेकंड ऑप्शन की बात कर लेता हूँ। सेकंड ऑप्शन नीचे की तरफ देखिए, यहाँ पे लिखा है use my Google account instead, तो मैं सिंपल इस ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। अब कुछ सेकंड वेट करिए तो यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे लिख के आएगा वेरीफाई योर अकाउंट। ये देखिए दोस्तों, वेरीफाई योर अकाउंट। ओके, तो अब फाइनली डिवाइस का frp bypass करने के लिए आपको डिवाइस का गूगल अकाउंट यहाँ पे वेरीफाई करना होगा। अगर आपको इस डिवाइस का गूगल अकाउंट पता है तो आप सिंपल ईमेल और फ़ोन में एंटर कर दें, नीचे से नेक्स्ट कर दें। अगर आपने सही गूगल अकाउंट एंटर किया तो डिवाइस आपकी बहुत ईजिली unlock हो जाएगी। ओके, लेकिन दोस्तों अनफॉर्चुनेटली डिवाइस का गूगल अकाउंट भी हमको नहीं मालूम है, यानी कि मेरे पास ये जो डिवाइस है micromax in1b, ये पूरी तरह से frp lock है, यानी कि Google accountlock है। दोस्तों एक बार फिर से रिपीट करता हूँ, मेरी इस वीडियो को ध्यान से देखिए, सारे स्टेप्स को बारीकी से फॉलो करिए। आपको किसी लैपटॉप या पीसी की ज़रूरत नहीं है, घर बैठे बैठे withoutpc विदाउट लैपटॉप बिल्कुल फ्री में आप इसका frp bypass कर पाएंगे। ओके, तो अब देखिए आपको करना क्या है। सबसे पहले दोस्तों आप यहाँ से बिल्कुल बैक चले आए, आपको बिल्कुल बैक चले आना, बिल्कुल होम स्क्रीन पे। तो हम यहाँ से बिल्कुल बैक चलते हैं, बिल्कुल होम स्क्रीन पे। ओके, अब देखिए आपको करना क्या है। यहाँ नीचे की तरफ देखेंगे आपको एक ऑप्शन मिलता है विजन सेटिंग। ओके, आप विजन सेटिंग पे क्लिक करें। ओके, विजन सेटिंग के बाद यहाँ देखिए टॉक बैक का ऑप्शन है, ठीक है। तो आप सिंपल टॉक बैक पे क्लिक करें। ओके, और यहाँ देखिए यूज टॉक बैक जो कि ऑफ है, आपको इसे ऑन करना है, ठीक है। यानी कि आपको डिवाइस का टॉक बैक ऑन करना है, ठीक है। तो यहाँ से हम इसे ऑन कर देते हैं। कुछ सेकंड वेट करिए और ये देखिए welcome to talk back, अब आपके डिवाइस का टॉक बैक ऑन हो गया, ठीक है। अभी देखिए वॉल्यूम मैं कम कर देता हूँ क्योंकि बैकग्राउंड में आपको म्यूजिक सुनने को मिल रहा है, तो यहाँ से मैं बैकग्राउंड में जो म्यूजिक बज रहा है ना इसको मैं स्लो कर देता हूँ। ओके, अब देखिए दोस्तों डिवाइस का टॉक बैक ऑन हो चुका है। अब एक चीज़ ध्यान दें, जब आपके डिवाइस का टॉक बैक ऑन हो जाता है ना तो यहाँ पे आपका टच प्रॉपर वर्क नहीं करता है। यानी कि पहले क्या होता क्या था, हम वन क्लिक करते थे तो टच वर्क करता था। अब अगर आपको क्लिक करना होगा ना तो कहीं भी डबल क्लिक करना होगा। ओके, ऐसा इसलिए क्योंकि आपके डिवाइस का टॉक बैक ऑन हो चुका है। अब देखिए आपको करना क्या है, अब आपको डिस्प्ले पे उल्टा एल ड्रॉ करना है। कैसे करेंगे आप डिस्प्ले पे देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम उल्टा एल ड्रॉ करते हैं। ओके, जैसे ही उल्टा एल ड्रॉ करेंगे तो ये परमिशन आपके सामने आ जाएगा। आपको करना क्या है, इस परमिशन को अलाउ कर देना है। तो अलाउ करने के लिए ऊपर की तरफ देखिए लिखा है ना वाइल यूजिंग द ऐप, यहाँ पे आपको डबल क्लिक करना होगा, ठीक है। डबल क्लिक इसलिए क्योंकि आपके डिवाइस का टॉक बैक ऑन हुआ है। तो यहाँ पे मैंने डबल क्लिक किया, जैसे ही डबल क्लिक करेंगे तो ये न्यू इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। और यहाँ नीचे की तरफ आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, कैंसल और यूज वॉइस कमांड। आपको करना क्या है, यूज वॉइस कमांड्स पे एक बार क्लिक करना है। तो आप इस पर एक बार क्लिक करिए। ओके, उसके बाद देखिए आपको करना क्या है। अब डिस्प्ले पे आप कहीं भी डबल क्लिक करें और आपको बोलना है गूगल असिस्टेंट, तो इससे क्या होगा, आपके डिवाइस में गूगल असिस्टेंट ओपन हो जाएगा। चलिए मैं प्रैक्टिकली दिखा देता हूँ। मैं कहीं भी डबल क्लिक करूंगा और बोलूंगा गूगल असिस्टेंट, गूगल असिस्टेंट।
और ये देखिए दोस्तों, गूगल असिस्टेंट फाइनली हमारे डिवाइस में ओपन हो गया। यहाँ पे देख सकते हैं ये कीबोर्ड मिलता है, तो आप सिंपल इस कीबोर्ड पे डबल क्लिक करें। जैसे ही डबल क्लिक करेंगे तो ये इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। अब देखिए आपको करना क्या है, अब आपको डिवाइस का टॉक बैक ऑफ करना है, ठीक है। तो टॉक बैक कैसे ऑफ करेंगे दोस्तों, इसके लिए आपको करना क्या होगा, वॉल्यूम अप डाउन इन दोनों बटन को लगातार प्रेस करके रखना होगा, ठीक है। तो ये देखिए वॉल्यूम अप डाउन इन दोनों बटन को मैं एक साथ प्रेस करके रखता हूँ। अभी देखिएगा टॉक बैक का नोटिफिकेशन आएगा। ये देखिए टर्न ऑन टॉक बैक, ये नोटिफिकेशन आ गया, ठीक है। आपके पास दो ऑप्शन है, नीचे की तरफ देखिए turn on and don't turn on. आपको करना क्या है, टर्न ऑन पे क्लिक करना है, ठीक है। तो ये रहा टर्न ऑन, मैं यहाँ पे डबल क्लिक करूंगा। ओके, तो मैंने डबल क्लिक किया, ठीक है। अब देखिए अभी भी आपके डिवाइस का टॉक बैक ऑफ नहीं हुआ है, ठीक है। अभी आपको करना क्या है, फिर से वॉल्यूम अप डाउन को दोनों बटन को एक साथ प्रेस करके रखना होगा, तो फाइनली आपके डिवाइस का टॉक बैक ऑफ हो जाएगा। तो यहाँ मैं वॉल्यूम अप डाउन इन दोनों बटन को फिर से लगातार प्रेस करके रखता हूँ। अब देखिएगा यहाँ नीचे की तरफ देख सकते हैं मैसेज आ गया talk back turn off, okay, यानी कि अब आपके डिवाइस का टॉक बैक पूरी तरह से ऑफ हो चुका है, ठीक है। और अब आपका टच प्रॉपर वर्क करेगा। अब देखिए आपको करना क्या है, यहाँ पे लिखा है ट्राई टाइपिंग, यहाँ पे आपको टाइप करना है दोस्तों गूगल। आप डिस्प्ले पे देख सकते हैं तो बिल्कुल सेम टाइप करिएगा। तो यहाँ पे हम सिंपल टाइप कर देते हैं गूगल, ओके। उसके बाद यहाँ नीचे से एंटर कर लेते हैं। गूगल टाइप करके एंटर करेंगे तो ये इंटरफेस आपको दिखाई देगा। यहाँ नीचे की तरफ देखिए यहाँ पे तो आपको गूगल आइकन दिखता है, ठीक है। आपको करना क्या है, इस गूगल आइकन पे क्लिक कर देना है। जब गूगल आइकन पे क्लिक करेंगे तो ये न्यू इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा, ओके। अब देखिए आगे आपको करना क्या है, ऊपर की तरफ देख सकते हैं गूगल माइक है, तो आपको करना क्या है, इस माइक पे क्लिक करना है और बोलना है ओपन क्रोम, तो आपके डिवाइस में क्रोम ब्राउजर ओपन हो जाएगा। चलिए मैं प्रैक्टिकली दिखा देता हूँ। ओपन क्रोम, और ये देखिए दोस्तों आप देख सकते हैं हमारे डिवाइस में क्रोम ब्राउजर ओपन हो गया, ठीक है। इसे सेटअप कर लेते हैं, तो इसके लिए एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू और यहाँ नीचे से no thanks. Okay, Chrome browser पूरी तरह से सेट हो गया। अब देखिए आपको करना क्या है, ये सर्च बॉक्स दिख रहा है ना, आप सिंपल इस सर्च बॉक्स पे क्लिक करें और यहाँ पे सिंपली आप टाइप कर दें वी एन रोम। आप डिस्प्ले पे देख सकते हैं तो बिल्कुल सेम टाइप करिएगा। तो यहाँ पे हम सिंपल टाइप कर देते हैं वी एन रोम, ओके। उसके बाद यहाँ नीचे से हम एंटर कर लेते हैं। मैंने वी एन रोम टाइप किया और एंटर किया तो ये सर्च रिजल्ट आपके सामने आ गया, ठीक है। आपको करना क्या है, आपको सिंपल क्लिक करना है bypass गूगल अकाउंट 2022 पे, तो आप इस पर क्लिक करिए। कुछ सेकंड वेट करेंगे तो यहाँ देखेंगे आपके डिवाइस में वी एन रोम की जो वेबसाइट है वो ओपन हो जाएगी। ये देखिए वी एन रोम की वेबसाइट ओपन हो गई, ठीक है। और नीचे की तरफ देखिए यहाँ पे बहुत सारे एप्लीकेशंस भी आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। आपको करना क्या है दोस्तों, बिल्कुल ऊपर आना है, ठीक है। बिल्कुल ऊपर आएंगे तो तीसरे नंबर पे एक एप्लीकेशन आपको मिलेगा ओपन सेटिंग ऐप, ओके। तो आपको सिंपल ओपन सेटिंग ऐप पे क्लिक कर देना है। जैसे ही ओपन सेटिंग ऐप पे क्लिक करेंगे तो यहाँ देखेंगे दोस्तों आपके डिवाइस की ये देखिए मेन सेटिंग ओपन हो गई। आपकी डिवाइस की बिल्कुल जो मेन सेटिंग है ना वो ओपन हो गई, ओके। अब देखिए यहाँ पे करना क्या है, अब यहाँ पे दोस्तों आपको करना क्या है, आपको एक ऑप्शन मिलेगा ऐप्स एंड नोटिफिकेशंस, आपको सिंपल इस पर क्लिक करना है। ओके, इस पर क्लिक करने के बाद आपको क्लिक करना है दोस्तों सी ऑल थर्टी थ्री ऐप्स, ठीक है। तो आप इस पर क्लिक करिए। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपके डिवाइस में बाय डिफ़ॉल्ट जो एप्लीकेशंस की लिस्ट है, ये देखिए सारे एप्लीकेशंस की लिस्ट आपको यहाँ पे शो करने लगेगी। ओके, अब देखिए आपको करना क्या है, यहाँ ऊपर की तरफ एक ऑप्शन आपको मिलता है एंड्रॉयड ऑटो। ओके, आपको सिंपल इस पर क्लिक कर देना है, ठीक है। इस पर क्लिक करने के बाद अब देखिए आपको करना क्या है, इस एप्लीकेशन को आपको सबसे पहले डिसेबल करना है और उसके बाद फोर्स स्टॉप करना है। कैसे करेंगे, डिसेबल करने के लिए सिंपल आप यहाँ डिसेबल पे क्लिक करें। ओके, उसके बाद डिसेबल ऐप, ओके, उसके बाद फोर्स स्टॉप, ओके, और उसके बाद फाइनली यहाँ से ओके पे क्लिक कर दें। ये जो एंड्रॉयड ऑटो है इसका वर्क पूरी तरह से फिनिश हो गया। अब हम बैक चलते हैं। ओके, बैक आने के बाद सेकेंड नंबर पे एक एप्लीकेशन है एंड्रॉयड सेटअप, आपको सिंपल इस पे क्लिक करना है, ठीक है। और यहाँ देखिए इस एप्लीकेशन को आपको सिर्फ फोर्स स्टॉप करना है। ऐसा इसलिए क्योंकि डिसेबल ये पहले से है, तो आप इसे फोर्स स्टॉप कर दें, तो इसके लिए फोर्स स्टॉप और लास्ट में ओके पे क्लिक करें। ओके, इसका भी वर्क एंड्रॉयड सेटअप का वर्क भी फिनिश हो गया। अब हम बैक चलते हैं। एक और एप्लीकेशन बचता है दोस्तों जिसे आपको डिसेबल और फोर्स स्टॉप करना है, ठीक है। तो उसके लिए आप नीचे आएंगे तो लास्ट एप्लीकेशन है दोस्तों गूगल प्ले सर्विसेज, तो आप सिंपल इस पर क्लिक करें। ओके, और बिल्कुल सेम वही काम डिसेबल एंड फोर्स स्टॉप, तो आप सिंपल यहाँ डिसेबल पे क्लिक करें, यहाँ नीचे से डिसेबल है, उसके बाद फोर्स स्टॉप और फाइनली आप लास्ट में ओके पे क्लिक कर दें, ठीक है। अब जो भी एप्लीकेशन आपको डिसेबल करने थे और फोर्स स्टॉप करने थे वो फाइनली यहाँ पे कंप्लीट हो चुके हैं, ठीक है। अब हम बैक चलते हैं डिवाइस की मेन सेटिंग में, ठीक है। तो यहाँ से हम बैक चलेंगे, डिवाइस की मेन सेटिंग में आपको जाना है, ठीक है। तो यहाँ से ऊपर से हम बैक चलते हैं। ओके, बैक चलेंगे, हमें जाना है डिवाइस की मेन सेटिंग में। ये देखिए डिवाइस की मेन सेटिंग में हम आ गए, ठीक है। अब देखिए आपको करना क्या है, यहाँ पे नीचे आइए, नीचे एक ऑप्शन आपको मिलेगा एसेसिबिलिटी करके, ये रहा, आप एसेसिबिलिटी पे क्लिक करें। उसके बाद आपको थोड़ा सा नीचे आना है और यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा एसेसिबिलिटी मेन्यू, ये रहा, आप इस पर क्लिक करें। ओके, और यहाँ देखिए एसेसिबिलिटी मेन्यू शॉर्टकट, ये ऑफ है, आपको इसे ऑन करना है, तो आप सिंपल यहाँ ऊपर से इसे ऑन कर दें। ओके, उसके बाद अलाउ कर दें। ओके, और लास्ट में ओके है तो आप ओके पे क्लिक कर दें, ठीक है। अब होगा क्या दोस्तों, यहाँ पे आपके डिवाइस में एसेसिबिलिटी मेन्यू शॉर्टकट ऑन हो चुका है, ठीक है, आप देख सकते हैं, ठीक है। और ये शो कैसे करता है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। आपको करना क्या होगा, यहाँ नीचे की तरफ दो फिंगर की हेल्प से आप ऐसे ऊपर की तरफ स्लाइड करेंगे ना, तो ये देखिए एसेसिबिलिटी मेन्यू शॉर्टकट ऑन होने की वजह से आपको ये सारे ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। ओके, अब देखिए आपको करना क्या है। अब यहाँ से दोस्तों आप बिल्कुल बैक चले जाएं, बिल्कुल होम स्क्रीन पे। यहाँ से हम बिल्कुल बैक चलते हैं, आपको बिल्कुल नॉन स्टॉप बिल्कुल बैक चले आना है, बिल्कुल होम स्क्रीन पे। ओके, तो यहाँ से हम बिल्कुल बैक चलते हैं, आपको बिल्कुल होम स्क्रीन पे आ जाना है।
ओके, हम आ गए होम स्क्रीन पे और अब देखिए आपको करना क्या है। अब आपको सिंपल एंड्रॉयड सेटअप करना है। तो चलिए एंड्रॉयड सेटअप करते हैं। तो इसके लिए सिंपल हम क्लिक करेंगे स्टार्ट पे, यहाँ नीचे से स्किप पे क्लिक करेंगे। ओके, और यहाँ कुछ सेकंड वेट करिए, ठीक है। यहाँ से आपको सिंपल डोंट कॉपी कर देना है। ओके, और कुछ सेकंड यहाँ वेट करिए। कुछ सेकंड वेट करेंगे दोस्तों तो अब यहाँ पे ध्यान दीजिए, यहाँ ऊपर की तरफ यहाँ देखिए तो कंटिन्यू आ रहा है just a second checking for update, just a second checking for update, और ये देखिए कंटिन्यू राउंड कर रहा है। ये जो फंक्शन आप देख रहे हैं ये कंटिन्यू ये रिपीट करेगा just a second checking for update, और ये कंटिन्यू यहाँ पे राउंड करेगा। अब आपकी डिवाइस यहाँ पे बिल्कुल स्टक हो जाएगी, ठीक है। तो अब देखिए आपको करना क्या है। अब दोस्तों यहाँ पे वर्क शुरू होता है एसेसिबिलिटी मेन्यू शॉर्टकट का, ठीक है। तो आपको करना क्या है, दो फिंगर की हेल्प से आप ऐसे ऊपर की तरफ स्लाइड करेंगे तो यहाँ पे मिलता है आपको असिस्टेंट वाला ऑप्शन, ठीक है। आपको करना क्या है, असिस्टेंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, ठीक है। असिस्टेंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दिखेगा आपको ब्लू कलर का सेटिंग। आपको करना क्या है, तुरंत जल्दी जल्दी सेटिंग पे क्लिक करना है। ओके, चलिए मैं प्रैक्टिकली दिखाता हूँ, ठीक है। तो पहले मैं दो फिंगर की हेल्प से ऐसे ऊपर की तरफ स्लाइड करूंगा, यहाँ पे दिखेगा असिस्टेंट, असिस्टेंट पे क्लिक करूंगा और यहाँ पे दिखेगा सेटिंग, ये रहा सेटिंग। जैसे ही सेटिंग दिखेगा आपको सेटिंग पे जल्दी जल्दी क्लिक करना है, ठीक है। तो इससे क्या होगा, आपके डिवाइस में गूगल प्ले सर्विसेज का ऐप इन्फो ओपन हो जाएगा, ठीक है। चलिए मैं प्रैक्टिकली दिखाता हूँ। यहाँ से ऊपर करेंगे, उसके बाद असिस्टेंट, यहाँ पे दिखेगा सेटिंग। ओके, सेटिंग दिखा, आपको सेटिंग पे जल्दी जल्दी क्लिक करना है। फिर से ट्राई करते हैं, ऊपर की तरफ स्लाइड करेंगे, असिस्टेंट, ओके, ऊपर की तरफ स्लाइड करेंगे, असिस्टेंट, ओके, आया, बैक चला गया। फिर से ट्राई करते हैं, ऊपर की तरफ करेंगे, असिस्टेंट, यहाँ पे दिखेगा सेटिंग, ओके, ऊपर की तरफ स्लाइड करते हैं, असिस्टेंट। ये ट्राई करते रहना दोस्तों, क्योंकि कभी-कभी बहुत सारी प्रॉब्लम आपको फेस करनी पड़ती है, तो इसलिए आप ट्राई करते रहिए। कभी-कभी सेटिंग जल्दी ओपन नहीं होता है तो आपको ट्राई करते रहना है। यहाँ पे दिखेगा सेटिंग, ओके, और ये देखिए फाइनली दोस्तों आपने देखा मैंने सेटिंग पे कई बार क्लिक किया तब जाके, तो ये प्रॉब्लम आपको फेस करनी पड़ती है। इसलिए मैंने कहा कि आप वीडियो का कोई भी स्टेप आप स्किप नहीं करिएगा, ठीक है। जो स्टेप्स आपको फॉलो करने हैं सारे स्टेप्स मैंने आपको डिटेल में बताया, ठीक है। आपने देखा मैंने सेटिंग पे क्लिक किया और ये देखिए गूगल प्ले सर्विसेज का ऊपर की तरफ देखिए ऐप इन्फो यहाँ पे ओपन हो गया, ठीक है। और आपको याद होगा इस एप्लीकेशन को आपने डिसेबल किया था, आपको करना क्या है, इस एप्लीकेशन को इनेबल कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ऊपर की तरफ इनेबल का ऑप्शन है, तो आप सिंपल इनेबल पे क्लिक कर दें, ओके। तो अब आपके डिवाइस में गूगल प्ले सर्विसेज इनेबल हो गया। अब देखिए आपको करना क्या है, अब आपको यहाँ से बैक जाना है, ठीक है। बैक जाएंगे और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा सेटअप ऑफलाइन, ठीक है। तो यहाँ से बहुत आराम से बैक जाइएगा, ठीक है। हम यहाँ से बैक चलते हैं, यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा सेटअप ऑफलाइन का, ये देखिए अभी भी नहीं मिला, हम बैक चलते हैं, अभी भी नहीं मिला और बैक चलते हैं, ओके, ये देखिए ये आ गया गूगल सर्विसेज, ठीक है। अभी हम और बैक चलते हैं। ओके ओके और बैक चलते हैं। ये देखिए सेटअप ऑफलाइन का ऑप्शन दिख गया, ठीक है। अब आपको करना क्या है, सेटअप ऑफलाइन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। ओके, और अब आपको सिर्फ और सिर्फ सेटअप करना है क्योंकि आपके डिवाइस का frp पूरी तरह से bypass हो चुका है। मैं कंप्लीट सेटअप करके आपको दिखा देता हूँ। यहाँ मोर पे क्लिक करेंगे, एक्सेप्ट करेंगे। ओके, इस ऑप्शन को स्किप करेंगे। यहाँ हम सिंपल स्किप पे क्लिक करेंगे, वंस अगेन स्किप पे क्लिक करेंगे। ओके, और फाइनली आपको लास्ट में नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। ओके, और ये देखिए दोस्तों कंप्लीट एंड्रॉयड सेटअप करके मैंने आपको दिखा दिया। फाइनली हमारी डिवाइस micromax in 1b इसका frp lock यानी कि Google Account Lock पूरी तरह से डीएक्टिवेट हो गया और फाइनली हमारी डिवाइस पूरी तरह से unlock हो गई। ओके, तो दोस्तों ये पूरा फुल प्रोसेस था micromax in 1b का frp bypass करने का। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी, ये ट्रिक आपको कैसी लगी, प्लीज़ दोस्तों कमेंट के माध्यम से इस वीडियो के बारे में आप अपनी राय मुझसे ज़रूर शेयर करिएगा। और एक छोटी सी रिक्वेस्ट मैं करूंगा दोस्तों, अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगती है, हेल्पफुल लगती है, तो प्लीज़ दोस्तों आप मुझे ज़रूर सपोर्ट करिए। मुझे आपके सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। मुझे सपोर्ट करने के लिए इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए और ऐसे ही शानदार इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए आप हमारे YouTube Channel को जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए। बगल में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करिए ताकि आने वाली नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो दोस्तों वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much.